हेलो एवरीवन, तो आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं BA third year six semester का जो english literature हमारा सब्जेक्ट है उसका पेपर फर्स्ट जो है जिसका टाइटल है Indian and new literature in English, उसकी unit 1 हमारी चल रही है। तो उसी का हम जो unit 1 है हमारी वो है प्रोज, और उसका एक, एक ही चैप्टर है unit 1 में, बाकी यूनिट्स में तो एक से ज़्यादा चैप्टर है पर इसमें एक ही चैप्टर है जो है my experiment with truth. ठीक है, तो ये Mahatma Gandhi जी की ऑटोबायोग्राफी है, आत्मकथा है। तो हम इसी को स-, इसकी समरी पढ़ रहे थे। हमने पहले ही 4 वीडियो उस पर मतलब पार्ट 4 अपलोड कर दिए हैं, part 4। ठीक है, तो वो आप ज़रूर देख लीजिएगा, तभी आप ये वीडियो देखिएगा, तभी आपके समझ में आ पाएगा। ठीक है, चाहे उसको आपको कुछ नहीं करना है, उन पार्ट्स को बस सुनना है ध्यान से, क्योंकि जब हम MCQ क्वेश्चंस करेंगे इस चैप्टर से रिलेटेड तो आप अच्छे से उन क्वेश्चंस को अच्छे से पढ़ पाएंगे और समझ पाएंगे और स्टोरी से रिलेट कर पाएंगे। इसलिए इन स्टोरीज़ को, इन वीडियो को सुनना बहुत ज़रूरी है आपके लिए, चाहे डबल स्पीड करके सुनें, पर MCQ क्वेश्चन करने से पहले ये स्टोरीज़ पढ़ ज़रूर लें, पढ़ लें मतलब, या वीडियोस देख लें। अगर आपके पास बुक है तो बुक से पढ़ लें सब मेरी, वरना आप इस तरीके से वीडियो से भी देख सकते हैं। ज़रूरी नहीं है हमारे ही चैनल पर वीडियो देखें, आप किसी और चैनल पे जिससे भी आपको ठीक लगे वहाँ से समझ लें, उसी के बाद उसके बाद ही क्वेश्चंस करें। ठीक है, डायरेक्ट क्वेश्चन ना करें। जैसा कि मैं आपको पहले भी बता, बता चुकी हूँ कि इस टाइप से आपको पढ़ना है। पहले राइटर ऑथर के बारे में भी थोड़ा बेसिक्स पढ़ लेना है, उसके बाद अच्छे से चैप्टर की समरी पढ़ना है, उसके बाद फैक्ट्स पढ़ना है, उसके बाद MCQ सारे ही उस टॉपिक से रिलेटेड जितने भी MCQ हैं वो करना है। ठीक है, तभी आपकी अच्छे से प्रिपरेशन हो पाएगी एग्जाम के लिए, जो हमारे BA 6 semester के एग्जाम है, है ना। यूपी स्टेट के वैसे तो ज़्यादातर यूपी स्टेट के सिलेबस में ये टॉपिक है, फिर भी आप अपनी यूनिवर्सिटी के ऑफिशियल वेबसाइट से सिलेबस को ज़रूर चेक कर लेना कि आपके सिलेबस में ये टॉपिक है या नहीं है, अगर हो तभी ही करना। ठीक है, किसी किसी सिलेबस में गांधी जी की ही दूसरी बुक दे रखी है तो देख लेना, इस बात का ध्यान रखना कि the story of the my experiment with truth ही वाला टॉपिक हो। तो बे-, हमने पहले ही फर्स्ट वीडियो में ही ये सब बता दिया है, तो इसको दोबारा बताने की तो ज़रूरत नहीं है। तो अब हम अपनी स्टोरी स्टार्ट करते हैं। और हाँ, जो भी part first second third fourth है, जो उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, और जो नेक्स्ट वीडियो आएगी MCQs वाली उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और हमारे चैनल में प्लेलिस्ट वाले सेशन में जाना आप, वहाँ पर भी आपको पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी MCQ क्वेश्चंस की भी, BA 6 semester की और कॉन्सेप्ट वाली भी। ठीक है, तो वो ज़रूर देख लेना। तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। ये जो हमारा पार्ट है ये लास्ट पार्ट है इसका, फिफ्थ पार्ट, और ये जो है सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है गांधी जी की बुक का। ठीक है, क्योंकि ये, क्योंकि इसमें ना गांधी जी इंडिया आकर, अ, अ, एक्सपेरिमेंट करते हैं, उनके बारे में इन सब इसमें है। ठीक है, इसमें बताया गया इंडिया में आने के बाद जो एक्सपेरिमेंट किए थे, तो जो भी उनके एक्सपीरियंस, एक्सपीरियंस था वो सब इसमें दिखाया गया है। उनका जो इंडिया में आने के बाद उनका जो सबसे पहला एक्सपीरियंस था वो था साउथ अफ्रीका में।
जो मेरे दोस्त लोग आए थे उनके रहने का बंदोबस्त करना था। दूसरा, मैं जब प्लेन से उतरा था तो मैंने बड़े ही अलग से कपड़े पहन रखे थे, तो सबको अजीब लग रहा था, सबको ऐसे लग रहा था मैं जैसे लंदन से नहीं किसी गांव से आया हूँ। दूसरा, मेरे आने की खुशी में मिस्टर पेपेट ने एक छोटी सी सभा रखी थी मेरे सम्मान में, तो वहाँ पर उस सभा में मोहम्मद अली जिन्ना भी थे और बाकी लोग भी थे। तो वे गुजरात की सभा थी। मोहम्मद अली जिन्ना खुद गुजरात से थे, तो वो गुजरातियों की सभा थी, वहाँ सब लोग थे गुजरात के। तो मोहम्मद अली जिन्ना ने बहुत छोटा सा भाषण दिया उन्होंने english में। तो मैं जहाँ तक जानता हूँ कि, कि सभी लोगों ने वहाँ अपना english में ही भाषण दिए थे छोटे छोटे। और मैं जो विदेश से आया हूँ तो मुझसे भी यही एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि मैं भी english में ही दूंगा। जब मेरी बारी आई तो मैं गुजरात गुजराती में बोला, तो सबके सब हैरान हो गए, मुझे देखने लगे। अब मैंने ये बोला कि हम सब यहाँ पर गुजराती हैं तो english में बोलने की क्या ज़रूरत है, सब लोग हमारी बात गुजराती में भी समझ जाएंगे। तो मेरी इस बात से किसी को भी कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। बड़े बड़े नेताओं में से मैं मतलब बड़े बड़े नेताओं को भी किसी को भी प्रॉब्लम नहीं हुई। इसके बाद गोखले ने मुझसे कहा कि पूना जाओ, तो अब पूना जाने की तैयारी हुई। पर मैं वहाँ जाने से पहले गवर्नर लॉर्ड विलियम से मिला, तो उन्होंने कहा कि कोई भी चीज़ करने से पहले यहाँ पर मुझसे एक बार बात कर लेना। उनसे बड़ी अच्छी बातचीत हुई, उनको मैंने श्योर कर दिया और फिर मैं पूना गया। पूना में गोखले के दोस्तों से मिला और फिर शांति निकेतन जाने की तैयारी। पर फिर गोखले की थोड़ी सी तबीयत बिगड़ गई, जो मुझे देखकर अच्छा नहीं लगा। अब पोरबंदर जा रहा था, पोरबंदर जाते वक्त और राजकोट होता हुआ शांति निकेतन गया। वहाँ पर मेरा स्वागत हुआ। अब शांति निकेतन में मैं यहाँ पर बहुत अच्छे दोस्त थे वहाँ पर, तो शांति निकेतन में मतलब मैंने पहले के दोस्तों से मिला था और और उसके बाद फिर मैं शांति निकेतन में एक हफ्ता ही रहा हूँगा कि पूना से एक दुखद खबर आई कि गोखले एक्सपायर हो गए। ये खबर सुनते ही पूरा शांति निकेतन दुख में डूब गया। मैं तुरंत कस्तूरबा कस्तूरबा और मगनलाल गांधी के साथ में पूना गया। गोखले ने मुझसे कहा था कि तुम इंडिया को एक साल तक अच्छी तरह से घूमना, तब जाके तुम्हें यहाँ की कंडीशन पता चलेगी। अब मुझे वही काम करना था। जैसे तैसे मैंने थर्ड क्लास की टिकट कटवाई पूना के लिए और जैसे तैसे मैं गाड़ी में घुस गया। अब लोग सेट हुए, कल्याण जंक्शन पहुँचे। वहाँ जाकर रेलवे स्टेशन के ही नल से मैंने मजबूरी में मगनलाल गांधी को नहलाया।
और और वहाँ पहुंचकर गोखले की अंतिम क्रिया की। इसके बाद गोखले की सोसाइटी को कौन संभालेगा? क्योंकि वो सोसाइटी मेरे विचारों से बिल्कुल मिली, मिलती जुलती नहीं थी। मेरे विचारों का और उस सोसाइटी के विचारों का दिन रात का अंतर था। सोसाइटी के कुछ मेंबर भी नहीं चाहते थे कि मैं उस सोसाइटी के अंदर आऊँ। तो मैं इस सोसाइटी के अंदर आगे से खुद से ही नहीं गया मतलब खुद से ही मैंने मना कर दिया। फिर 1915 में हरिद्वार में कुंभ का मेला लगा था, मैं वहाँ गया। तो सत्रह लाख लोग वहाँ पर आए थे। फिर उसके बाद लक्ष्मण झूले की तैयारी की, हरिद्वार को ढंग से एक्सपीरियंस किया मैंने। अब इसके बाद अहमदाबाद जाकर हम लोगों ने सेवा आश्रम की स्थापना की, एक आश्रम की स्थापना की, एक अपने साथियों के साथ मिलकर मैंने उस आश्रम की स्थापना की और सबको ये क्लियर कर दिया कि कोई भी अगर इस आश्रम में शामिल होना चाहेगा तो हम उसको रोकेंगे नहीं, चाहे वो अछूत ही क्यों ना हो। सब कुछ ठीक चल रहा था आश्रम में। फिर एक परिवार हमारे पास उस आश्रम में रहने आया, वो शायद अछूत थे। तो जब वो फैमिली रहने आई थी तो हमारा कोई चरस वाला था उधर, वो इस परिवार को बहुत परेशान करता था, गालियाँ देता था। तो हम में से कोई भी उसको जवाब नहीं देता था। एक दिन वो खुद शर्मिंदा हो गया और उसने गालियाँ देना बंद कर दी। लेकिन वो तो सुधर गया, लेकिन अब हमारे आश्रम को पैसे मिलना बंद हो गए। और अब ऐसी कंडीशन में क्या किया जाए? अब बहुत डिप्रेशन था कि क्या किया जाए। फिर एक दिन सुबह एक लड़का मेरे पास आया, बोला बाबू कोई बाहर गाड़ी खड़ी है। फिर मैं गया बाहर, गाड़ी खड़ी थी, मोटर गाड़ी खड़ी थी। वहाँ गया तो देखा एक सेठ बैठा था उस गाड़ी के अंदर। वो सेठ अंदर नहीं आया। मदद के नाम पर उसने मुझे तेरह हज़ार रुपये दिए और वो गाड़ी चली गई। उस आदमी से मैं पहले कभी नहीं मिला था और वो तेरह हज़ार रुपये लेने के बाद मैंने उसे कभी दोबारा नहीं देखा। वो आदमी आश्रम के अंदर तक नहीं आया। मुझे ऐसा लगा कि भगवान होता है, अच्छे काम दिल से करो, भगवान खुद तुम्हारी मदद करने नीचे आएगा। मेरे लिए वो मोटर गाड़ी में आया था। इसके बाद गिरवटियों की बहुत बुरी हालत थी भारत में। भरत भूषण जी ने तो वायसराय से इस पर बात की और इसके बाद ट्रेन के थर्ड क्लास में बैठकर मैंने बम्बई से लेकर पूरे इंडिया को घूमना शुरू कर दिया। जगह जगह पर सब लोग मुझे एक वकील समझते थे और कोई भी अगर ट्रेन में मुझसे उलझता था तो मुझे वो लोग सपोर्ट करते थे। इसके बावजूद अगर कोई मुझे धमकाता था तो मैं उसे बड़े प्यार से जवाब देता था तो वह पिघल जाता था। ये चीज़ मैं देख देख कर समझ गया कि प्यार में बहुत ताकत होती है। 21 जुलाई को ये गिरनेट प्रथा जो थी ये ख़त्म हो गई।
इंडिया से। अब इसके बाद आता है चंपारण वाला केस मेरे पास। मैंने पहले कभी भी चंपारण का नाम नहीं सुना था। तो एक बंदा था राजकुमार शुक्ला नाम का, गरीब किसान था, उसको किसी ने बोला होगा कि गांधी के पास जाओ, शायद तुम्हारा काम हो जाए। तो मैं लखनऊ कांग्रेस में था, वो बंदा मेरे पास आया और बोला कि चंपारण चलो, चंपारण चलो। पहले पहले तो वो बंदा मुझे ऐसी लगा, फर्स्ट इम्प्रेशन जो था वो लास्ट इम्प्रेशन होता है, तो वो मुझ पर अच्छा नहीं पड़ा उसका। उसके ही तरफ से चंपारण का हाल मुझे ब्रज किशोर बाबू ने बताया, क्योंकि वो भी वहीं के थे, पटना के। तो उन्होंने ये ब्रज किशोर बाबू ने मुझे ये हाल बताया, लेकिन राजकुमार शुक्ला इससे सेटिस्फाई नहीं हुआ। वो खुद मुझे चंपारण का हाल बताना चाहता था। मैंने उससे बोला कि मैं आऊँगा एक दो दिन के लिए चंपारण, तुम चिंता मत करो। तो वो बोला आप बस एक दिन के लिए आ जाओ, एक दिन के लिए आ जाओ, आप खुद वहाँ की स्थिति समझ जाओगे कि हा, क्या हालत है वहाँ की। जब मैं लखनऊ से कानपुर गया तो वहाँ वो बंदा मुझसे पहले बैठा हुआ था। बोला कानपुर से ज़्यादा दूर नहीं है, पास में ही है, आप बस एक दिन के लिए चलिए। मैंने उससे बोला कि अभी तो मुझे काम है, अभी मुझे माफ़ करो, लेकिन मैं तुमसे वादा करता हूँ कि मैं आऊँगा ज़रूर। पर वो मेरे पीछे पीछे मेरे आश्रम तक आ गया। एक ही रट लगाई हुई थी कि मुझे फिक्स डेट बताओ कि किस दिन आओगे। फिर मैंने उससे बोला कि इस इस तारीख को मैं कलकत्ता आ जाऊँगा, फिर वहाँ पर आकर मुझे मिल जाना। मैं कलकत्ता पहुँचा, वहाँ भी वो अनपढ़ आदमी डेरा डाले बैठा हुआ था। मैं उसकी ये निष्ठा देखकर मैं उसका फ़ैन हो गया। फिर मैं उसके साथ में कलकत्ता के लिए निकल पड़ा। हम दो जने थे कुल ट्रेन में, हम जो गए सफ़र करते हुए। सफ़र करते हुए मैं समझ गया कि ये कितना सीधा आदमी था। वो मुझे राजेंद्र बाबू के घर ले गया, राजेंद्र पर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के घर, जो कि भारत के पहले राष्ट्रपति हैं। राजेंद्र बाबू खुद तो घर पर नहीं थे, पर उनके नौकर घर में थे। उन्होंने मुझे रुक, रुकने की जगह तो दे दी, लेकिन कुएँ से पानी नहीं भरने दिया, क्योंकि वो लोग मुझे ऐसे जानते थे कि मैं राजकुमार शुक्ला के साथ आया हूँ। उन्होंने मेरे कपड़े देखकर मुझे शुक्ला के साथ में एक किसान समझ लिया कि वो नहीं जानते थे कि मैं किस जाति का हूँ। तो पटना में ये छुआछूत ज़्यादा थी उस वक्त। फिर उसके बाद हम लोग मुजफ्फरपुर गए, वहाँ कृपलानी जी मिले जो अपने स्टूडेंट्स के साथ मुझे लेने आए थे। फिर वो लोग मुझे मलकानी जी के घर ले गए। मैं उन लोगों की तारीफ़ करूँगा कि उस टाइम पर मुझ जैसे आदमी को खुद मतलब उस टाइम पर मुझ जैसे आदमी को अपने घर में रोक रो, मतलब टिक, टिका सके, मुझे सहारा दे सके, ये बहुत हिम्मत वाली बात थी। लेकिन सरकार से डायरेक्टली पंगा लेना हो गया ये तो। दूसरी बात ये वहाँ के वकील बहुत अजीब थे। वो लोग बेचारे गरीब किसान की हालत देखते हुए भी उनसे मोटी फ़ीस लेते थे। तो मैंने कहा कि अब मैं केस लड़ने से, अब मेरे केस लड़ने से कुछ भी नहीं होगा, सबसे पहले इन चंपारण वालों का डर मिटाना होगा। ये किसी किसी को भी अपने घर में टिका सकें, किसी को भी घर में अपने किराए पे घर से घर दे सकें, इस बात का डर नहीं होना चाहिए उनके मन में। तो मैंने ब्रज किशोर बाबू से कहा, इसके लिए आपको मेरे साथ जेल जाना पड़े तो चलोगे? ये चीज़ मैंने पूछी तो वो लोग राज़ी हो गए। अब मैं वहाँ के कमिश्नर से मिला, वहाँ के लोग मुझे धमका रहे थे कि ये कह रहे थे कि तुम बाहर के हो, यहाँ के बारे में कुछ नहीं जानते हो, वापस चले जाओ तो अच्छा होगा तुम्हारे लिए। इसके बाद मैं मोतिहारी गया, वहाँ पर किसी किसान पर अत्याचार हो रहा था तो मैं वहाँ देखने गया तो कोई पुलिस था तो उसने मुझे वहाँ पर रोक दिया। उसने मेरे सामने दो चॉइस रखी कि पहला यहाँ जो यहाँ से चुपचाप रवाना हो लो या फिर अगले दिन कोर्ट में आ जाना। तो अब अगले दिन मैं कोर्ट में गया तो लोग कहते हैं कि वो सीन देखने लायक था, मतलब कि वो सीन पहले कभी नहीं देखा गया था। इतनी भीड़ आ गई थी, इतनी भीड़ आ गई थी, एक बार के लिए तो कोर्ट का जज भी डर गया कि सारे के सारे किसान थे जिनके लिए मैं उम्मीद बनकर आया था। वो मुकदमा जो कमिश्नर ने मेरे खिलाफ चलाया था उसे वापस ले लिया गया। और अनोखी बात ये हुई कि उस टाइम पर हम लोगों ने कांग्रेस का नाम तक नहीं लिया था लो, उन लोगों के सामने, और हमने वहाँ पर किसानों से एक पैसा भी नहीं लिया। फिर गांधी जी ने चंपारण के लोगों को पढ़ाना शुरू किया। उन्होंने अपनी पत्नी कस्तूरबा को बुलाकर चंपारण के लोगों को गंदगी में से बाहर निकाला। वो गंदगी में रह रहे थे, उनको तरह तरह की बीमारियाँ लग गई थी, तो उन्हें साफ रहना सिखाया और स्कूल वगैरह खोले। अगर कोई हर कोई ऐसा करने लग जाए तो बात कितनी अच्छी बात होगी। और पर ऐसी जगह में लोगों को गंदगी की आदत गंदगी की आदत पड़ गई थी और ये गंदगी से दूर नहीं रहना चाहते थे। अब मैंने वहाँ पर औरतों के मैले कपड़े देखे तो मैंने अपनी पत्नी से कहकर उन्हें कपड़ों उन कपड़ों को धोने को कहा, तो वो बोली हमारे पास एक ही जोड़ी कपड़े हैं और हम एक ही यही पहन करके गुजारा करते हैं, तो क्या आप हमें कपड़े देंगे? तो ये चीज़ देखकर मैं असली गाँव में पहुँचा और मैं असल मैंने असली गाँव को देखा। इस बीच हज़ारों लोगों की कहानियाँ लिखी गईं और मुझे बार बार धमकी मिल रही थी कि बिहार छोड़ दो, पर मैंने उन्हें साफ़ कर दिया कि पहले मैं इन लोगों की समस्या को दूर करूँगा, फिर ही यहाँ से जाऊँगा। फिर उन्होंने मेरे मेरी बात पर को ध्यान में रखकर एक समिति बनाई और उसके बाद कुछ हुआ। इस, इसके बाद चंपारण की समस्या को निपटाने के बाद में जो जो जर्नी शुरू हुई थी ये बहुत आगे जाने वाली थी। इसको मैंने कंटिन्यू किया। मैं गाँव में जाने लगा और साधारण लोगों से मिलने लगा। तभी खेड़ा वाला मामला मेरे सामने आ गया। मुझे बताया गया कि खेड़ा में फसलें बर्बाद हो गई हैं, लगान माफ़ होना चाहिए, तो आप यहाँ पर जल्दी आइए। इसके बाद मैं मजदूरों के संपर्क में आया, अहमदाबाद गया। अब इसके बाद मैं चंपारण फिर नहीं लौट सका। अहमदाबाद में जो खेड़ा जिला था वहाँ पर मजदूरों की बहुत बुरी हालत थी। मेरे कहने पर ही उन लोगों ने हड़ताल की थी, शांति के साथ, बिना ज़ोर ज़बरदस्ती के, और अड़े रहकर उन्होंने हड़ताल की थी। और इसी हड़ताल के दौरान मैं वल्लभ भाई पटेल और शंकर लाल जी से मिला। ये इक्कीस दिन तक हड़ताल साबरमती नदी के किनारे चली। इसी बीच हमने आश्रम भी बनाए और आश्रम बनाते हुए कोई भी ज़मीन हमने जो ली वहाँ पर साफ़ करते हुए कोई भी जानवर हमें दिखता था उसको हमने नहीं मारा। अब हमने किया खेड़ा सत्याग्रह। खेड़ा सत्याग्रह में अकाल आया था और लगाम माफ़ नहीं हो रही थी। वल्लभ भाई पटेल भी यहाँ पर खेड़ा सत्याग्रह में लगे हुए थे। इस वक्त मैं गुजरात की सभा का सभापति था। वल्लभ भाई पटेल के बारे में मैं एक बात बताऊँ, उस टाइम में वल्लभ भाई पटेल एक उभरते हुए वकील थे उस टाइम के। उन्होंने अपनी वकालत इस खेड़ा सत्याग्रह के लिए छोड़ दी थी और अपने मतलब इसी सत्याग्रह में, इसी काम में अपना जीवन लगा दिया था। और इसके बाद मैं ये कहूँ कि वो कभी भी वकालत नहीं कर सके। और इस खेड़ा सत्याग्रह का अंत कुछ इस तरह से हुआ, बड़े ही अजीब सा अंत हुआ था कि अच्छी फसल जिन जिन की हुई थी उन पार्टीदारों को लगाम देना था, बाकी सबको नहीं। इस टाइप का सत्याग्रह हुआ था। सब लोग सेटिस्फाई हो गए लेकिन हम नहीं हुए, लेकिन फिर भी जनता खुश तो हम भी खुश। इसके बाद इस लड़ाई से वल्लभ भाई पटेल ने खुद को पहचाना। अब इस टाइम पर वर्ल्ड वॉर फर्स्ट चल रहा था, तो वायसराय ने मुझको बहुत बड़े बड़े नेताओं को अपने पास बुलाया और उस टाइम पर मेरे को अली भाइयों की सिलसिले में मुस्लिम भाइयों के मुस्लिम भाइयों से बात करनी थी। अली भाइयों को कैद कर रखा था। इनको कैद करने का कारण था खिलाफत, और खिलाफत को मैंने ठीक से उस टाइम पर स्टडी किया और मुस्लिम भाइयों को दोस्त बनाने के लिए मैंने अली भाइयों को सपोर्ट किया। मुझे याद है इस, मुझे इस काम के लिए बहुत ज़्यादा वो भी किया गया था, मतलब क्रिटिसाइज भी किया गया था। इसके बाद वायसराय को ये लेटर हमने शिमला भेजा। इसके बाद वर्ल्ड वॉर फर्स्ट में अंग्रेज़ों को सपोर्ट करने के लिए मैंने खुद जाकर लोगों को रिक्वेस्ट की और रंग रूप और रंग रूपों की भर्ती करवाई। अंग्रेज़ों ने वादा किया था कि जो भी आपकी मांगे होंगी वो सब हम पूरी करेंगे। और उसी वक्त जर्मनी हार गया और रंग रूपों की भर्ती की ज़रूरत नहीं पड़ी। उसी वक्त मैं मरने जैसा बीमार भी हो गया, पीठ में बड़ा दर्द हो रहा था। मुझे उस टाइम पर, मेरी बीमारी के टाइम पर वही सलाह दी गई जो मेरे बीवी बच्चों को दी गई थी कि मांस खाओ। तो मैंने कहा, मेरे धर्म के लिए अपनी बीवी बच्चों को मांस खाने नहीं दिया तो मैं कैसे खा लूँ? मैंने तो उम्मीद छोड़ दी थी। मेरे को ऐसा लगा कि मैं मरने वाला हूँ। उस वक्त आइस डॉक्टर ने मुझ पर अपना आइस का एक्सपेरिमेंट किया और मेरा इलाज किया, जिससे मैं धीरे धीरे ठीक होने लगा। आइस डॉक्टर ने कहा कि दूध पी लो तो तो मैंने कहा कि गाय भैंस का तो दूध मैं नहीं पीऊँगा। मैंने कसम खाई है कि मैं ब्रह्मचर्य की कि मैं गाय भैंस का दूध नहीं पीऊँगा। तो कस्तूरबा बोली तो बकरी का पी लो। तो डॉक्टर बोला, ये आइडिया अच्छा है। गांधी जी बोलते हैं, तब से लेकर आप तक, अब तक जब भी मैं बकरी का दूध पीता हूँ तो मुझे दुख होता है। अब जब मैं ठीक हुआ तो मुझे पता चला रॉलेट एक्ट के बारे में। अब मैं अहमदाबाद पहुंचकर मैंने वल्लभ भाई पटेल से बात की, कुछ की कुछ करना चाहिए। तो वहाँ पर हमारे साथ सरोजनी नायडू और शंकर लाल बेकर भी थे। इसके बाद उस रॉलेट एक्ट पर बहुत सारी बहुत पत्रिकाएँ छप चुकी थी और बहुत सारी सभाएँ हुई थी, लेकिन कोई भी हमारी नहीं सुन रहा था। इस पर मुझे एक प्लान सूझा कि एक दिन के लिए हम सब कुछ बंद कर देंगे, उपवास करेंगे 30 मार्च 1919 को और 6 अप्रैल को। ये हड़ताल बहुत ही बड़ी थी, ये पूरे देश में हुई और जो सी, सीन था वो देखने लायक था। उस टाइम पर अमृतसर में डॉक्टर सत्यपाल का लेटर भी आ गया था मेरे पास में, तो वहाँ पर भी जाना था। तो इस वक्त हमने हिंद स्वराज और सर्वोदय जैसी बुक को छपवाकर उन्हें बेचा। लोगों ने बिना डर के उन बुक्स को ख़रीदा, लेकिन सरकार ने इन बुक्स को बैन कर दिया था। इसके बाद 8 अप्रैल को जब मैं अमृतसर जा रहा था तो भीड़ पागल हो गई, जिसके वजह से मैं जा नहीं सका। तो उनको शांत करवाने की मैंने कोशिश की, लेकिन मेरी मेरी आवाज़ किसी ने नहीं सुनी। बहुत ज़्यादा वहाँ पर भीड़ थी और दंगा हो गया था। तो चौपाटी में मैंने सभा में सब लोगों को शांति रखने के लिए कहा और अहमदाबाद में उस वक्त में मार्शल लॉ लग गया था। मार्शल लॉ लगने के बाद में लोग बहुत डर गए थे।
अब खैर गलती तो उन्हीं की थी, इतना हड़कंप मचाया क्यों? अब इसी बीच एक बहुत ही दिल दहलाने वाली घटना हुई, जलियांवाला बाग हत्याकांड 13 अप्रैल 1919 में। ये लोग मुझ पर दबाव बना रहे थे कि मैं तुरंत पंजाब पहुंचूं, लेकिन मुझे वहां पर रोक कर रखा गया था। मैं अक्टूबर तक पंजाब नहीं जा सका। इस बीच इस वक्त जन्म हुआ यंग इंडिया का। कॉर्निवल और नवजीवन भी संभाल रखे थे, लेकिन यंग इंडिया का यहाँ पर जन्म हुआ था। अब उस वक्त पंजाब में जो कुछ भी हुआ था उसके लिए कई लोगों ने मुझे जिम्मेदार ठहराया। सर माइकल एडवायर उनमें से एक थे। कह रहे थे कि सभी ने आंदोलन को, सभी ने आंदोलन को अगर आपने नहीं रोका होता तो ये सब नहीं होता। किसी ने तो मुझे ये उस वक्त ये तक धमकी दी थी कि तुम पंजाब आओ, तुम्हारी जान ले लेंगे। उस वक्त अक्टूबर में जब मैं लाहौर गया तो वहाँ पर जब भीड़ मुझसे मिलने आई, जैसा ऐसा लग रहा था तो जैसा कि मतलब उनका बहुत बड़ा रिश्तेदार मिलने आया हो। पहले बार मैं पंजाब गया था उस वक्त, वहाँ पर मोतीलाल नेहरू मुझसे मिले, मालवीय जी और सिद्धानंद जी भी वहाँ पर मुझे मिले कि किचलू जैसे बड़े नेता जेल में थे। अब इसके बाद हंटर कमेटी बैठी, तो ये तय हुआ कि हंटर कमेटी के विरोध में हमें अपनी कोई कमेटी बनानी चाहिए। अब मोतीलाल नेहरू और गांधी जी ने मिलकर अपनी कमेटी बनाई। मैं भी इस कमेटी में शामिल था। अब मैं पंजाब घूमने गया तो मुझे इस कमेटी के रिपोर्ट भी तैयार करनी थी। मैं पंजाब के गांव में भी घूम रहा था। इस वक्त दोस्तों अमृतसर की जो कांग्रेस थी, मैं वहाँ से निकलना चाहता था, क्योंकि मैं उस वक्त बड़े नेताओं से बहस नहीं करना चाहता था। बड़े-बड़े नेता थे उस वक्त। लेकिन इसके बाद जैसे तैसे समझौता हुआ और ऑफिशियली मैं कांग्रेस में एंटर हुआ सही तरीके से। इससे पहले तो मैं सिर्फ बैठकों में जाया करता था, पर अब मैं सही ढंग से कांग्रेस में एंटर हो गया था। इसके बाद जो जलियांवाला हत्याकांड हुआ था उसके लिए एक स्मारक बनवाया गया, पैसा इकट्ठा करके 5 लाख की रकम इकट्ठा की गई थी। उसके बाद चरखा मिला, खादी का जन्म हुआ। गंगाबाई ने मुझे चरखा चलाना सिखाया और इसके बाद असहयोग आंदोलन हुआ। उसके बारे में भी Mahatma Gandhi जी ने अपनी बुक में बहुत कुछ लिखा है। अब हमारी जो ये part 5 थे, ये बुक जो थी हमारी एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ के साथ ख़त्म करते हैं। यहीं बुक पूरी होती है। यहाँ को पर बुक को ख़त्म करने का रीज़न Mahatma Gandhi ने बताया, उन्होंने कहा है कि इसके बाद का जो मेरा जीवन है वो बहुत सार्वजनिक हो गया, पब्लिक सब जानती है कि इसके आगे क्या-क्या हुआ, तो वो सब बुक में लिखने की ज़रूरत नहीं। तो इसी के साथ ये जो हमारी बुक है वो कंप्लीट होती है। तो यहाँ पर जो है हमारी जो Mahatma Gandhi का my experiment with truth book है ये कंप्लीट होती है। और हमने वैसे तो हमारे सिलेबस में इसके कुछ पार्ट ही हैं, पर हमने पूरी इसलिए की ताकि अच्छे से समझ में आए, ठीक है। और बाकी के जो क्वेश्चंस हैं हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, जो MCQ क्वेश्चन है, जो हमारा टारगेट है, असल में टारगेट है जो हमारा, क्योंकि यूपी स्टेट की जितनी भी यूनिवर्सिटी है ज़्यादातर यूनिवर्सिटी का MCQ मतलब ऑब्जेक्टिव टाइप वाला पेपर होगा, सब्जेक्टिव नहीं होगा, तो उनके लिए ही ये समेरी थी और उन्हीं के लिए मतलब नेक्स्ट मतलब ये समेरी तो कोई भी पढ़ सकता है, पर जो MCQ क्वेश्चंस होंगे वो स्पेशली हैं, तो वो ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। उससे आपके लिए सब क्लियर हो जाएगा, क्योंकि अब हमने समेरी पढ़ ली है तो सारे टॉपिक हमारे, हमें क्वेश्चन अच्छे से समझ में आएंगे और अच्छे से हमें याद भी होंगे और ज़्यादा टाइम तक याद रहेंगे, ठीक है। तो अब नेक्स्ट वीडियो में हम वही करेंगे क्वेश्चंस अपने, ठीक है। और अगर वीडियो थोड़ी भी हेल्पफुल रही हो तो वीडियो को लाइक कर दिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दिएगा और वीडियो को अपने फ्रेंड्स और क्लासमेट्स के साथ तो ज़रूर शेयर कर दिएगा, ठीक है। Thank you for watching.